पाठ पंद्रा वाकिगत अशुद्धियां और अशुद्धी शोधन Structural Errors and Their Corrections जब कोई अन्य भाशा भाशी व्यक्ती किसी नई भाशा को सीखता है तो अनेक प्रकार की अशुद्धियां करता है अशुद्धियां होने का प्रमुक कारण है उस भाशा के नियमों की सही जानकारी ना होना उदाहरन के लिए अंग्रेजी तता हिंदी भाशा में पदक्रम संबंधी नियम इस प्रकार है हिंदी वाकिय में पहले करता फिर कर्म और अंत में क्रिया आएगी जैसे करता कर्म क्रिया एक बच्चे किताब पढ़ रहे हैं दो मा खाना बना रही हैं अंग्रेजी वाकिय में पहले करता फिर क्रिया और अंत में कर्म आएगा जैसे करता क्रिया कर्म एक चिल्डरन आर रीडिंग बुक्स दो, mother is cooking foods यदि अंग्रेजी भाशी हिंदी सीखते समय इस नियम से परिचित नहीं है तो वह हिंदी के वाक्यों को बच्चे पढ़ रहे हैं किताब या मा बना रही हैं खाना के रूप में बोल सकता है नियमों की सही जानकारी ना होने पर अन्य भाशा भाशी ही नहीं मात्र भाशा भाशी बच्चे भी अशुद्धियां कर सकते हैं भाशा की अशुद्धियों को धीरे धीरे अभ्यास से ही दूर किया जा सकता है नीचे कुछ अशुद्ध वाक्यों तथा उनके शुद्ध रूपों के उदाहरण दिये जा रहे हैं अशुद्ध वाक्य शुद्ध वाक्य एक, कलम यह किसकी है? यह किसकी कलम है? दो, वह आए तो गा दो, वह तो आएगा तीन, हिंदी के महान उपन्यासकार प्रेमचंद थे चार, एक कहानी की किताब चाहिए कहानी की एक किताब चाहिए यहां शुद्ध गाय का घी मिलता है सुभाश चंद्र बोस का देश उपकार नहीं भूल सकता साथ, शाम चार बजे जाओंगा स्टेशन में मैं शाम चार बजे स्टेशन जाओंगा आठ, बच्चे को प्लेट में रखकर मिठाई दो प्लेट में मिठाई रखकर बच्चे को दो